नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और दीपावली का पर्व भी आप लोगों ने अच्छे से मना ही लिया होगा। छुट्टियां भी अब समाप्त हो गई हैं। आज से उपन्यास का नया बैच प्रारंभ हो गया है। जो भी हमारे चैनल पर नए लोग हैं या देख रहे हैं, जो नए व्यूवर्स हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी वीडियो पब्लिश किया जाए उसका नोटिफिकेशन उन्हें मिल सके। कविता की इकाई हो रही थी। कविता की इकाई में रामधारी सिंह दिनकर लास्ट में कराया गया। उस दिन लाइव क्लास नहीं हो पाई थी अंत में, तो इसीलिए रामधारी सिंह दिनकर की कविताएं जो एम पी पी एस सी के पाठ्यक्रम में है, U P H S C के पाठ्यक्रम में है, you ji C NET के पाठ्यक्रम में लगी हुई हैं, वो पूरा पढ़ा दिया गया, पूरा विस्तृत वीडियो लेक्चर दिया गया। बस उस पर आधारित कुछ प्रश्न हैं जिसके वीडियो यहाँ पर पब्लिश किए जा रहे हैं। जैसे कुरुक्षेत्र है, परशुराम की प्रतीक्षा है, उर्वशी है, रश्मिरथी है, इस पर आधारित जो भी प्रश्न है वो हम शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं यहाँ पर। और अगर आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, आज से जो उपन्यास विधा प्रारंभ हुआ है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो अभी तो शुल्क में न्यूनतम छूट है, क्योंकि न्यूनतम समय बचा हुआ है, इसलिए शुल्क में विशेष छूट दी गई है। अगर आप जुड़ना चाहें तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। वैसे आज जो कराया गया है लोगों को प्रेमचंद पूर्व युगीन उपन्यास कराया गया, प्रेमचंद युगीन उपन्यास कराया गया, और कल अभी प्रेमचंदोत्तर युगीन उपन्यास की बात हम लोग करेंगे। फिर पाठ्यक्रम में जो उपन्यास लगे हैं, चाहे वो मानस का हंस हो, बाणभट्ट की आत्मकथा हो, गोदान हो, मैला आंचल हो, ये जितने उपन्यास लगे हैं सभी उपन्यास कराए जाएंगे। एक एक करके पूरे उपन्यास कराए जाएंगे। परीक्षा तक पूरी यूनिट आपकी कंप्लीट कराई जाएगी। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो इस समय शुल्क में विशेष छूट है, आप हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चैनल पर अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो दिया जाए, पब्लिश किया जाए, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और कुछ और भी वीडियो आपको हेल्प मिल जाएगी। एक हमारा और competition academy का सहयोगी चैनल है द गुरु एकेडमी, यूट्यूब पर जाएं, द गुरु एकेडमी सर्च करें, वहाँ पर भी आपको यही लोगो दिख जाएगा, तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें। और उस पर बहुत सारे वीडियो पब्लिश हैं, उसे भी आप देखते चलें। प्रथम प्रश्न पत्र के भी वीडियो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतीक्षा, रामधारी सिंह दिनकर की उर्वशी और रश्मिरथी, इन रचनाओं पर आधारित जो प्रश्न हैं उनकी बात करेंगे। यहाँ पर पूरे दो सेट दिए गए हैं, दोनों सेट में जितने प्रश्न हैं आइए एक एक प्रश्न करके हम लोग आगे बढ़ेंगे।
प्रश्न संख्या यहाँ पर जो एक दिया गया है, प्रारंभ में जो शुरू किया गया है, वो आप देखेंगे कुरुक्षेत्र से प्रारंभ किया गया है कि कुरुक्षेत्र का प्रकाशन वर्ष क्या है। आपका उत्तर हो जाएगा सी, 1946। कुरुक्षेत्र किस पर्व, महाभारत के किस पर्व से प्रभावित है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, शांति पर्व। कुरुक्षेत्र में कुल सर्गों की संख्या कितनी है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, कुल सात सर्ग हैं। और सातों सर्ग के बारे में पूरी कहानी मैंने आप लोगों को पढ़ाई है विस्तृत वीडियो में। पहले सर्ग में क्या है, दूसरे में क्या है, तीसरे में क्या है, अंत में सातवें में क्या है, कौन सी पंक्ति कहाँ पर दी गई है, तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। कुरुक्षेत्र के किस पर्व में भीष्म का आत्मविश्लेषण है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, भीष्म का आत्मविश्लेषण चौथे पर्व में है। मानवता की चर्चा कुरुक्षेत्र के किस पर्व में है? मानवता की चर्चा कुरुक्षेत्र के किस पर्व में है? आपका उत्तर हो जाएगा सातवें पर्व में, जो आपके पाठ्यक्रम में है। सातवें पर्व में है जो आपके पाठ्यक्रम में है। कुरुक्षेत्र को नए युग की नई गीता किसने कहा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उत्तर हो जाएगा सी, भदंत आनंद कौशल्यायन ने। अब आप कहेंगे सर कहाँ मिलेगा? कुरुक्षेत्र विमर्श नाम से किताब आप खरीदिए, जिसके संपादक नंद किशोर नवल हैं। कुरुक्षेत्र विमर्श जिसके संपादक नंद किशोर नवल हैं। कुरुक्षेत्र विमर्श में आप देखेंगे, कुरुक्षेत्र विमर्श में कुल सात समालोचना की गई कुरुक्षेत्र के बारे में। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, नंदुलारे वाजपेयी ने, डॉक्टर नगेंद्र ने, डॉक्टर देवराज ने, रामविलास शर्मा ने, नलिन विलोचन शर्मा ने और नंद किशोर नवल ने लिखा है। तो जो सात अध्याय हैं, सातों लेखकों के द्वारा अपनी अपनी राय व्यक्त की गई है कुरुक्षेत्र पर। रचना का नाम है कुरुक्षेत्र विमर्श। उसी में भदंत आनंद कौशल्यायन के कथन का उल्लेख किया गया है, जिन्होंने कहा है कुरुक्षेत्र को नए युग की नई गीता। अगला प्रश्न देखें, कुरुक्षेत्र की विशेषताएं कौन सी हैं? श्रम के महत्व को बताया गया, भाग्यवाद को मानवता मान्यता दिया गया, नए विश्व के निर्माण की भावना भी है, पलायनवादी प्रवृत्ति का विरोध किया गया है। अब यहाँ पर देखें, आपका उत्तर हो जाएगा सी, एक तीन चार। भाग्यवाद को मान्यता दिया गया है, गलत है। मैंने पूरा आप लोगों को पढ़ाया है भाग्य के बारे में कि भाग्यवाद को मान्यता नहीं दी गई है, क्योंकि उसी की पंक्ति है, कुरुक्षेत्र की ही पंक्ति है, मैंने पूरा विस्तृत पढ़ाया है कि एक मनुष्य संचित करता है अर्थ पाप के बल से और भोगता उसे दूसरा भाग्यवाद के छल से। तो भाग्यवाद को नकारा गया, भाग्यवाद पर विश्वास नहीं किया गया है।
कहा गया भाग भाग्यवाद आवरण पाप का और शस्त्र शोषण का, जिससे रखता दबा एक जन भाग दूसरे जन का। पूछो किसी भाग्यवादी से यदि विधि अंक प्रबल है, पद पर क्यों देती ना स्वयं वसुधा निज रतन उगल है। तो इसलिए आप देखेंगे भाग्यवाद पर बल नहीं दिया गया, भाग्यवाद को मान्यता नहीं दी गई है। नर समाज का भाग्य एक है, वह श्रम वह भुजबल है, जिसके सम्मुख झुकी हुई पृथ्वी विनीत नभतल है। भाग्यवाद को नहीं बल्कि श्रम को मान्यता दी गई है। साकेत और कामायनी के बाद कुरुक्षेत्र का हिंदी का प्रतिनिधि, हिंदी की प्रतिनिधि कविता किसने माना है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, नंद दुलारे वाजपेयी ने माना है। कुरुक्षेत्र के किस सर्ग में दिनकर का स्वतः या निजी कथन है? एक पहले और दूसरे सर्ग में, दूसरे और तीसरे सर्ग में, तीसरे और चौथे सर्ग में, पांचवें और छठे सर्ग में। आपका उत्तर हो जाएगा डी, पांचवें और छठे सर्ग में। कुरुक्षेत्र के बारे में सही कथन कौन सा है? अगर आप चैनल पर नए हैं तो ध्यान रखें, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका नुकसान ना हो। जो भी वीडियो पब्लिश हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, आप उससे अध्ययन पा सकें, अध्ययन कर सकें उसका। और अंत तक वीडियो देखें, प्रश्नों का अवलोकन करें, अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त करें कि कितने प्रश्न आपके सही हुए इस सीरीज में। कुरुक्षेत्र के बारे में सत्य कथन कौन सा है? युधिष्ठिर अपने करुणा, अपने करुणा, क्षमा, अहिंसा, सत्य के कारण गांधीवादी लगते हैं। भीष्म अपने प्रतिहिंसा, युद्ध, समता आदि के कारण समाजवादी लगते हैं। कुरुक्षेत्र के युधिष्ठिर और भीष्म वैसे ही प्रौढ़ व्यक्तित्व नहीं है जैसे कि धर्मवीर भारती के अंधा युग के अश्वत्थामा और संजय। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों सही हैं, तीनों सही हैं। अगला प्रश्न देखें, वह कौन रोता है वहां इतिहास के अध्याय पर जिसमें लिखा है नौजवानों के लहू का मोल है। यह काव्य पंक्ति कुरुक्षेत्र के किस सर्ग की है? प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, चतुर्थ सर्ग, सप्तम सर्ग। अब जो लोग नहीं जानते हैं, जिनको नहीं पता है, वो क्या करेंगे? वो सबसे पहले जो पहला चुनाव होगा जल्दबाजी में वो लगा देंगे कि सप्तम होगा, लेकिन यह गलत है। अगर कुरुक्षेत्र आपने पढ़ा है, आपके पास किताब है, नहीं है, अगर आपने डाउनलोड किया है, जैसे भी जिस भी माध्यम से है, तो कुरुक्षेत्र का प्रारंभ इसी पंक्ति से होता है, पहले ही सर्ग में है कि वह कौन रोता है वहाँ इतिहास के अध्याय पर जिसमें लिखा है नौजवानों के लहू का मोल है, और प्रत्यय किसी बूढ़े कुटिल नीतिज्ञ के व्यवहार का जिसका हृदय उतना मलिन जितना ही शीर्ष वलच है।
अगला प्रश्न देखें, कुरुक्षेत्र का सप्तम सर्ग किन पंक्तियों से प्रारंभ होता है? रागानल के बीच पुरुष कंचन सा जलने वाला, अथ से अथ से ले इत तक किसका पथ रहा सदा उज्जवल है, द्वापर समाप्त हो रहा है धर्मराज देखो, मृत के अधूरे स्थूल भाग ही मिटे हैं यहाँ। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या जो बारह है आपका उत्तर हो जाएगा बारह का ए, रागानल। रागानल के बीच पुरुष कंचन सा जलने वाला, तिमिर सिंधु में डूब रश्मि की ओर निकलने वाला और ऊपर उठने को ऊपर उठने को करदम से लड़ता हुआ कमल सा, ऊब डूब करता उतराता घन में विधुमंडल सा। तो यहीं से पंक्ति प्रारंभ होती है, यहीं से प्रथम सप्तम सर्ग प्रारंभ होता है। कुरुक्षेत्र के सप्तम सर्ग की पंक्ति कौन सी नहीं है, जो महत्वपूर्ण पंक्ति है वो मैंने यहाँ पर दिया है। कुरुक्षेत्र के सप्तम सर्ग की पंक्ति कौन सी नहीं है, ध्यान देना कौन सी नहीं है। धर्मराज ये भूमि किसी का नहीं कृत है दासी, है सबको अधिकार मृत का पोषक रस पीने का। जब तक मनुज मनुज का यह सुख भाग नहीं सम होगा। यह मनुज जो सृष्ट का श्रृंगार ज्ञान का विज्ञान का आलोक है आगार। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा डी, यह छठे सर्ग की पंक्ति है। षष्ठ सर्ग, छठे सर्ग की यह पंक्ति है, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है यह मनुज। षष्ठ सर्ग में यानी छठे सर्ग में ये जो पंक्ति दी गई है, मैंने पूरा जब आप लोगों को पढ़ाया है तो यहाँ पर खैर पूरा मैंने एक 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 सर्ग नहीं कराया, जो आपके पाठ्यक्रम में सप्तम सर्ग है केवल उस सप्तम सर्ग को ही कराया गया है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है वो पंक्तियां मैं आपको बताते चला हूं, इसीलिए यहाँ पर यह मैंने पूछा है। आगे दिया गया प्रश्न संख्या चौदह देखें, कुरुक्षेत्र की पंक्तियां कौन सी हैं सप्तम सर्ग की, प्रश्न संख्या चौदह देखें। ब्रह्मा ने कुछ लिखा भाग्य में मनुज नहीं लाया है, प्रकृति नहीं डरकर झुकती है कभी भाग्य के बल से, ब्रह्मा का अभिलेख पढ़ा करते निर्धमी प्राणी। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो उत्तर हो जाएगा डी एक दो तीन। अब यहाँ पर ये जितनी पंक्तियाँ हैं ये सारी पंक्तियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और एक एक करके मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि ब्रह्मा से ब्रह्मा से कुछ ब्रह्मा से कुछ यहाँ से होगा, ब्रह्मा से कुछ लिखा भाग्य में मनुज नहीं लाया है, अपना सुख उसने अपने भुजबल से ही पाया है। और प्रकृति नहीं डर कर झुकती है कभी भाग्य के बल से, सदा हारती वह मनुष्य के उद्यम से श्रम जल से। और ब्रह्मा का अभिलेख पढ़ा करते निर्दमी प्राणी, और धोते वीर कुवंक भाल का वह बहा ध्रुवों से पानी। तो ये पूरी पंक्तियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण है। कुरुक्षेत्र में भाग्यवाद के बारे में क्या कहा गया है, प्रश्न संख्या पंद्रह देखें। भाग्यवाद पाप का आवरण है, भाग्यवाद शोषण का शस्त्र है, भाग्यवाद द्वारा एक जन दूसरे जन को दबाता है। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा डी। मैंने अभी ये आप लोगों को पढ़ाया है, अभी मैंने यह पंक्ति आप लोगों से बात की, बताया है कि भाग्यवाद आवरण पाप का और शस्त्र शोषण का, जिससे रखता दबा एक जन भाग्य दूसरे जन का, उसी से ये पूरा प्रश्न लिया गया है। कुरुक्षेत्र के सप्तम सर्ग की पंक्ति कौन सी नहीं है, ध्यान देना कौन सी नहीं है। एक मनुष्य संचित करता है अर्थ पाप के बल से, अभी मैंने आपको बताया। नर पाप का भाग्य एक है, वो श्रम व भुजबल है। राजा प्रजा नहीं कुछ होते होते मात्र मनुज ही, यानी उत्तर आपका डी होगा। कर पाता यदि मुक्त हृदय को मस्तक के शासन से। ये किस सर्ग की है? तो ये चौथे सर्ग की पंक्ति है कि कर पाता यदि मुक्त हृदय को मस्तक से, मस्तक के शासन से, उतर पकड़ता बाह दलित की मंत्री के आसन से। राजद्रोह की ध्वजा उठाकर कहीं प्रचारा होता, न्याय पक्ष लेकर दुर्योधन को ललकारा होता। पंक्ति तो आपको याद ही होगी। स्यात स्यात सुयोधन भी तो उठाता पग कुछ अधिक संभल के, भरत भूमि पड़ती न स्यात संसार में आगे चल के, पर सब कुछ हो चुका नहीं कुछ शेष कथा कथा जाने दो और भूलो बीती बात नए युग को जग में आने दो। तो ये पंक्ति जो बात है कि कर पाता यदि मुक्त हृदय को मस्तक के शासन से, ये चौथे सर्ग की है। कुरुक्षेत्र के सप्तम सर्ग की पंक्ति कौन सी नहीं है, प्रश्न संख्या सत्रह देखें। बुद्धि शासिका थी जीवन की अनुचर मात्र हृदय था, यही हो जाएगा, यह सप्तम सर्ग की हमारे पंक्ति नहीं है। तो इस तरीके से कहाँ पर कौन सी पंक्ति सप्तम सर्ग की नहीं है, पंक्तियां अगर आपको ध्यान है तो मुझे लगता है कि बहुत ही आराम से ऐसे प्रश्नों को आप हल कर सकते हैं। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे अच्छा आपने सर ये नहीं बताया किस सर्ग की है, हैं? चौथे सर्ग की है, जिस सर्ग की हमने अभी बात की कि कर पाता है यदि मुक्त हृदय को मस्तक के शासन से, उतर पकड़ता बाह दलित की मंत्री के आसन से, उसी चौथे सर्ग में यह है कि बुद्धि शासिका थी जीवन की अनुचर मात्र हृदय था और मुझसे कुछ खुलकर कहने में लगता उसको भय था।
ठीक है, तो ये पंक्ति चौथे सर्ग की है, सप्तम सर्ग की पंक्ति नहीं है। अगला प्रश्न देखें, परशुराम की प्रतीक्षा रचना का प्रकाशन वर्ष क्या है? आपका उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ के आसपास। उन्नीस सौ बासठ के आसपास। परशुराम की प्रतीक्षा के बारे में सही कथन कौन सा है? ये एक प्रबंध काव्य है। भारत चीन युद्ध में भारत के पराजय के बाद कविता लिखी गई, इसमें भारतीय प्रधानमंत्री की भी आलोचना है। उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन तीनों सही है। परशुराम की प्रतीक्षा कविता के बारे में सही कथन कौन सा है? ये ब्रजभाषा में लिखी गई है, इसमें युवाओं को संदेश दिया गया कि देश की रक्षा के लिए युद्ध करना गलत नहीं है। कविता में कथानक नहीं है, कविता मुक्तक शैली में है। विकल्प एक दो तीन, दो तीन चार, एक तीन चार, दो तीन चार। आपका उत्तर हो जाएगा दो तीन चार सही है। ब्रज भाषा में नहीं बल्कि यह रचना खड़ी बोली में है, खड़ी बोली में है। तो पहला हमारा गलत है, बाकी दूसरा तीसरा चौथा सही है। परशुराम की प्रतीक्षा काव्य संग्रह में कितनी कविताएँ संकलित हैं? आपका उत्तर हो जाएगा डी, कुल अट्ठारह कविताएँ संकलित है। परशुराम की प्रतीक्षा कविता संग्रह की अंतिम कविता कौन सी है? अंतिम और पहली, ये जरूर ध्यान रखना, अंतिम कविता है जवानी का झंडा। कुल कविताएँ हैं अट्ठारह और पहली कविता है परशुराम की प्रतीक्षा। परशुराम की प्रतीक्षा कविता किस पंक्ति से प्रारंभ होती है? उत्तर हो जाएगा बी, गर्दन पर किसका पाप वीर ढोते हैं, शोणित से तुम किसका कलंक ढोते हैं। तो चौबीस का बी हो जाएगा। यह पाप उन्हीं का हमको, हमको मार गया है, भारत अपने घर में ही हार गया है। यह पंक्ति परशुराम की प्रतीक्षा कविता के किस खंड की है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, दूसरे खंड की है। परशुराम की प्रतीक्षा कविता के पांचवें या अंतिम खंड, यानी कुल खंड कितने हैं, प्रश्न में ही आपको बता दिया गया कि कुल पांच खंड हैं। पांचवें अंतिम खंड में कितने पद हैं? आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर डी, कुल बयालीस पद हैं, फोर्टी टू। कुल पदों की संख्या बयालीस है। अब इसके बाद में अगला यहाँ पर जो दिया गया, दिनकर जी राष्ट्रवादी और साम्राज्य विरोधी कवि थे। दिनकर जी राष्ट्रवादी और साम्राज्य विरोधी कवि थे, किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा डी, काशीनाथ सिंह ने कहा है। दिनकर की कविता परशुराम की प्रतीक्षा मैंने बताया कि कुल कितने खंड अभी इससे पहले मैंने आपको बताया कुल पांच खंड है। अंतिम खंड पांचवा भी मैंने आपको बताया। अंतिम खंड में जो बयालीस गद्य हैं वो भी मैंने आपको पद हैं वो भी मैंने बताया। दिनकर की रचना कुरुक्षेत्र मूलतः किसके संवाद पर आधारित है? तो भीष्म और युधिष्ठिर के संवाद पर आधारित है।
श्वानों को मिलता दूध वस्त्र भूखे बालक अकुलाते हैं, यह पंक्ति किस कविता की है? उत्तर हो जाएगा बी, विपथगा की है। हटो व्योम के मेघ पंथ में स्वर्ण लूटने हम आते हैं, यह पंक्ति किस कविता की है? उत्तर हो जाएगा हाहाकार कविता की है। अगला प्रश्न देखें। खंडहर की मैं दीन भिखारिन अट्टालिका नहीं लूँगी, है सौगंध शीश पर तेरे रखने मुकुट नहीं दूँगी, उपर्युक्त पंक्ति किस कविता की है? उत्तर हो जाएगा कविता का हट। हटकर बैठा चाँद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। यह पंक्ति किसकी है? ज़ाहिर सी बात है, हम लोग रामधारी सिंह दिनकर की बात कर रहे हैं, दिनकर की कविता की है। दिनकर की रचना हुंकार को वैतालिक का जागरण गान किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा बच्चन सिंह ने कहा है। रश्मिरथी में कर्ण के महादान और बलिदान की कथा किस किस सर्ग में है? आपका उत्तर हो जाएगा सी, चार और सात में। रश्मिरथी में सर्ग चार देखें और सर्ग सात देखें, चौथे और सातवें सर्ग में। देखिए एक एक सर्ग जो रश्मिरथी का है वो भी मैंने पढ़ाया है, एक एक पंक्तियां मैंने आपको पढ़ाया है। कर्ण और विप्र का संवाद है, चौथे सर्ग में कर्ण और विप्र का संवाद है। कर्ण और विप्र के संवाद की जब बात आती है, विप्र जो ब्राह्मण है एक भिखारी के रूप में है, जब वहां पहुंचते हैं तो कर्ण पूछते हैं कौन उधर है, कौन आया हुआ है? कहते हैं मांगो मांगो दान अन्न या वसन धाम या धन दूं, अपना छोटा राज्य यह कि यह क्षणिक क्षुद्र जीवन दूं। तो ये कहा जाता है कर्ण के द्वारा। फिर विप्र वहां पर यह सब नहीं मांगता है, विप्र मांगता है, क्या क्या मांगता है, किस तरीके से है, वो एक एक पंक्ति मैंने आप लोगों को बताया है। जो विप्र है, जो भिक्षु है, वो कहता है यह कुछ मुझको नहीं चाहिए, देव धर्म को बल दे, देना हो तो मुझे कृपा कर कवच और कुंडल दे। तब कहते हैं कवच और कुंडल, विद्युत छू गई कर्ण के तन को, पर कुछ सोच रहस्य कहा उसने गंभीर कर मन को। समझा तो यह और न कोई, आप स्वयं सुरपति हैं, देने को आए प्रसन्न हो तप में नई प्रगति है, धन्य हमारा सुयस आपको खींच मही पर लाया, और स्वर्ग भीख मांगने आज सच ही मिट्टी पर आया। बहुत अच्छी पंक्तियां हैं और मैंने एक एक करके आप लोगों को पढ़ाया है। तो चौथे और सातवें सर्ग में है। निम्न में से किसे अनल कवि कहा जाता है? तो जाहिर सी बात है हम लोग दिनकर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर जी ने डी एच लॉरेंस के ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किस शीर्षक से किया है? उत्तर हो जाएगा ए, आत्मा की आंखें।
अगला प्रश्न, रश्मिरथी का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? तो सूर्य का सारथी, उत्तर हो जाएगा डी। बैठे हुए सुखद आतप में मृग रोमांथन करते हैं, उपर्युक्त पद रश्मिरथी के किस सर्ग की है? आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर बी, दूसरे सर्ग की है। उत्तर यहाँ पर हो जाएगा आपका बी, दूसरे सर्ग की है। दूसरे सर्ग की बहुत ही महत्वपूर्ण ये पंक्ति है। दूसरे सर्ग में क्या दिया गया है? दूसरे सर्ग की विषय वस्तु क्या है? दूसरे दूसरे सर्ग की विषय वस्तु मैंने पढ़ाया है। ये किसके आ, किसके कुटी की बात हो रही है? किसके कुटी के पास आसपास जो वातावरण है उसकी बात हो रही है? याद आया कुछ? कि बैठे हुए सुखद आतप में मृग रोमांथन करते हैं, वन के बीच वन के जीव विवर से बाहर हो विश्रब्ध विचरते हैं और सूख रहे चीवर रसाल को नन्ही झुकी टहनियों पर नीचे बिखरे हुए पड़े हैं इंगुद के चिकने पत्थर। याद आया? बिल्कुल, इसीलिए मैंने आप लोगों को बताया कि इन सारी चीज़ों को आप लोग ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है कि मैं उनका आदर्श नहीं जो व्यथा न खोल सकेंगे, ये पंक्ति रश्मिरथी के किस सर्ग की है? ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं और ऐसी पंक्तियाँ हैं जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। चौथे सर्ग में यहाँ पर जो ये पंक्ति दी गई है कि मैं उनका आदर्श व्यथा वाली जो पंक्ति है, आप देखेंगे अक्सर परीक्षाओं में ये पूछी गई है कि मैं उनका आदर्श कहीं जो व्यथा न खोल सकेंगे, पूछेगा जग किंतु पिता का नाम न बोल सकेंगे, जिनका निखिल विश्व में कोई नहीं ना अपना, कोई कहीं ना अपना होगा, मन में लिए उमंग जिन्हें चिरकाल कल्पना होगा। मैं उनका आदर्श किंतु जो तनिक न घबराएँगे और निज चरित्र बल से समाज में पद विशिष्ट पाएँगे, सिंहासन ही नहीं स्वर्ग भी जिन्हें देख नत होगा, धर्म हेतु धन धाम लुटा देना जिनका व्रत होगा। तो ये सब पंक्तियाँ अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। लोग दिव्य सतसत प्रमाण निष्ठा के बल, बल बतलाते हैं, शिव दधीच प्रहलाद कोटि में आप गिने जाते हैं। रश्मिरथी में विप्र ने किसके लिए कहा था? तो जाहिर सी बात है कि कर्ण और विप्र का संवाद उस सर्ग में दिया गया, तो किसके लिए कहा गया है? कर्ण ने, कर्ण के लिए कहा है। कर्ण के लिए ये कहा गया है, ये पंक्ति जो कही गई है कि शिव दधीच प्रहलाद, इनके कोटि में आप गिने जाते हैं। कर्ण कह रहे हैं विप्र से कि लोग दिव्य दिव्य सत सत प्रमाण निष्ठा के बतलाते हैं, शिव दधीच प्रहलाद कोटि में आप गिने जाते हैं और सबका है विश्वास मृत्यु से, आप न डर सकते हैं, हंसकर प्राण के लिए प्राण निछावर कर सकते हैं। ये विप्र ने कहा है।
फिर इस पर कर्ण ने क्या कहा था जानते हैं? कर्ण का जो जवाब आया था, जब पूरी पंक्ति कही कि जब पूरा कहा गया तो कर्ण ने जवाब दिया कि वृथा भाग्य वृथा भाग्य से आप डरे जाते हैं, जो है सम्मुख खड़ा उसे पहचान नहीं पाते हैं, और विधि ने था लिखा भाग्य में, खूब जानता हूँ मैं, बाहों को पर कहीं भाग्य से बलि मानता हूँ मैं। खैर, रश्मिरथी में विप्र ने कर्ण से दान में क्या मांगा था? दान में क्या मांगा था? तो कवच और कुंडल, कवच और कुंडल। अभी मैंने पंक्तियां आपको बताई हैं कि यह कुछ मुझको नहीं चाहिए, देव धर्म को बल दे, और देना हो तो मुझे कृपा कर कवच और कुंडल दे। तो क्या मांगा था? कवच और कुंडल। अगला प्रश्न, पद दलित इसे करना पीछे पहले ले मेरा सिर उतार, उपर्युक्त पंक्ति किसकी है? उत्तर हो जाएगा बी, रामधारी सिंह दिनकर के हिमालय कविता की है। रे रोक युधिष्ठिर को न यहाँ जाने दे उसको स्वर्गधीर पर, फिर हमें गांडीव सदा लौटा दे अर्जुन भीम वीर। ये काव्य पंक्ति किस कविता की है? ये भी कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है। उत्तर हो जाएगा सी, हिमालय कविता की है। लेकिन कुछ लोग उर्वशी में जाएंगे, कुछ लोग रश्मिरथी में जाएंगे, है ना, कुछ लोग आगे की भीख कविता है, लेकिन ये कविता की पंक्ति जो दी गई वो हिमालय की है, ध्यान रखिएगा। दिनकर की कविता आग की भीख में कितने बंद हैं? उत्तर हो जाएगा सी, छह बंद हैं। और प्रत्येक पंक्ति में कितनी मात्राएं हैं? तो प्रत्येक पंक्ति में आठ मात्राएं हैं। प्रत्येक पंक्ति में आठ मात्राएं हैं आगे की भीख कविता में। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है कविता में जनता को क्या कहा गया है? जनता को कहा गया है माटी की मूर्तें। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है कविता में कपकपाती शीतलहर को चुभन की, शीतलहर के चुभन की तुलना किससे की गई है? उत्तर हो जाएगा सी, सर्पदंश से की गई है। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है कविता में राजदंड किसे कहा गया है? तो राजदंड किसे कहा गया है? फावड़ा को और हल को, इसे राजदंड कहा गया है। अगला प्रश्न देखें, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है कविता में जनता को क्या कहा गया है? तो जनता को कहा गया है माटी की अबोध मूर्तें, फूल, दुधमुही बच्ची, ये सब कहा गया है। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। आप देखेंगे कि अगर आपको कविता याद है, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि आप लोग पंक्तियां जरूर ध्यान रखें। अगर पंक्तियां आपको याद हैं तो मुझे लगता है कि बहुत ही आराम से ऐसे प्रश्नों को आप हल कर सकते हैं। लेकिन अगर पंक्तियां ही नहीं याद हैं, कविता ही नहीं आपको पता है, तो फिर कैसे आप कर पाएंगे?
कि किसमें क्या कहा गया है, किसमें क्या नहीं कहा गया है। कुछ लोग कहते हैं सर व्याख्या करा दीजिए। देखिए, व्याख्या से पहले जरूरी है कि कविता जानना। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, मैंने कई प्रश्न इससे पूछा, भाई उसमें सीधा सीधा दिया है कि सदियों की ठंडी बुझी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, दो राह समय के रथ का घर घर नाथ सुनो सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। अब जनता क्या है? तो जनता हाँ मिट्टी की अबोध मूर्तें। जनता जनता क्या है? मिट्टी की अबोध मूर्त, अबोध मूर्तें हैं। जाड़े पाले की कसक सदा सहने वाली, जब अंग अंग में लगे सांप को लगे सांप हो चूस रहे, तब भी न कभी मुख खोल दर्द कहने वाली। तो इस तरीके से जब ये पूरी कविता आप पढ़ेंगे, मानो जनता ही फूल जिसे एहसास नहीं, मानो जनता ही फूल नहीं जिसे एहसास नहीं, जब चाहो तभी उतार सजा दो आ, सजा लो दोनों में, अथवा कोई दुधमुही जिसे बहलाने में। दुधमुही तो जनता को क्या कहा गया? दुधमुही बच्ची के समान कहा गया। जंतर मंतर सीमित हो चार खिलौने से। तो पंक्तियां आपको ध्यान है तो बहुत अच्छे से प्रश्नों को कर लेंगे। रश्मिरथी का पहला सर्ग कौन सा है? कर्ण का शौर्य प्रदर्शन, परशुराम का आश्रम वर्णन, कृष्ण संदेश, कर्ण का महादान। आपका उत्तर हो जाएगा कर्ण का शौर्य प्रदर्शन पहले में है। रश्मिरथी का अंतिम सर्ग कौन सा है? प्रश्न संख्या 25 आप देखें तो अंतिम सर्ग हो जाएगा कणिका बलिदान, कर्ण का बलिदान। रश्मिरथी रचना किसके संवाद के में समाप्त होती है? कृष्ण और युधिष्ठिर के संवाद में समाप्त होती है रश्मिरथी। दिनकर का खंड काव्य कौन सा नहीं है? इसमें से तीन खंड काव्य हैं, एक ऐसा है जो खंड काव्य नहीं है और वो है सामधेनी। बाकी कुरुक्षेत्र खंड काव्य है, उर्वशी खंड काव्य है, रश्मिरथी खंड काव्य है। दिनकर की रचना द्वंद्वगीत किसके रुबाइयों का संकलन है? तो कितने रुबाइयों का संकलन है? तो 115 रुबाइयों का संकलन है। अगला प्रश्न देखें, और कक्षा देखने में अगर व्यस्त हैं अभी आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज से उपन्यास की इकाई शुरू हो रही है, हो गई है। अगर आप जुड़ना चाहें, पेड बैच ज्वाइन करना चाहें, जिसमें डेली आपको पीडीएफ नोट्स, डेली आपको प्रैक्टिस सेट, डेली आपको डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर और daily live class. Live class में ऐसे ही प्रश्न सॉल्व कराए जाते हैं जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, यानी पहले पीडीएफ दिया जाता है, फिर डिटेल पढ़ाया जाता है, फिर उस पर आधारित लाइव में प्रश्न कराया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि डेली आपको मिले और परीक्षा से पहले आपके सिलेबस की पॉइंट टू पॉइंट सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं, सब पर आपको पीडीएफ, सब पर आपको वीडियो लेक्चर, सारे पॉइंट पर आपको टेस्ट सीरीज, सब कुछ मिल जाए, तो आप हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दिनकर ने अपनी किस रचना को कामाध्यात्म कहा है? तो उर्वशी को उन्होंने कामाध्यात्म कहा है।
दिनकर को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? उत्तर हो जाएगा संस्कृति के चार अध्याय। इसकी भूमिका किसने लिखी है, कुल कितने अध्याय हैं, किस अध्याय में क्या है, मैंने सारी चीज़ें आपको इकाई दस में पढ़ाया था। दिनकर की अंतिम रचना कौन सी है? तो उत्तर हो जाएगा अंतिम रचना है हारे को हरिराम। रामचंद्र शुक्ल ने शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के समय तक दिनकर की कौन सी रचना प्रकाशित हुई थी? तो आपका उत्तर हो जाएगा रेणुका और हुंकार प्रकाशित हुई थी, द्वंद्वगीत बाद में प्रकाशित हुई है। दिनकर जी अपने युग के सचमुच सूर्य थे, किसने कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, नामवर सिंह ने कहा है। दिनकर जी ने देश में क्रांतिकारी आंदोलन को स्वर दिया, किसने कहा है? तो यह रामवृक्ष बेनीपुरी के द्वारा कहा गया है। अगला प्रश्न है कि उर्वशी रचना कितने अंकों में विभाजित है? जो उर्वशी रचना है वो पांच अंकों में विभाजित है। खड़ी बोली हिंदी कविता की क्षमता जिस चरम बिंदु को छू सकती थी उसे उर्वशी ने छू लिया और न भूतो मैं निसंकोच कहना चाहूंगा, यह कथन किसका है? उत्तर हो जाएगा बी, बच्चन सिंह का है। दिनकर जी मूलतः सामाजिक चेतना के चारण हैं। सामाजिक चेतना के चारण हैं किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा ये धीरेन्द्र धीरेन्द्र वर्मा। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि दिनकर को सामाजिक चेतना का चारण किसने कहा है, ऐसे भी पूछा जाता है, शब्दों का हेरफेर भी हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा ऐसे भी प्रश्न बन सकते हैं कि किसने दिनकर को सामाजिक चेतना का चारण कहा है, तो धीरेन्द्र वर्मा ने कहा है। दिनकर की कविता प्रायः छायावाद की उपेक्षा की अपेक्षा द्विवेदी युगीन कविता के निकट जान पड़ती है, किसने कहा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा धीरेन्द्र वर्मा ने ही कहा है। निम्न में से किसने उर्वशी को प्रबंध काव्य न मानकर गीति काव्य माना है? उत्तर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। अगला प्रश्न देखें, हिमालय और हम कविता किसकी है? तो हिमालय कविता भले ही दिनकर की है, लेकिन हिमालय और हम अगर बात करें तो इस शीर्षक से, हिमालय और हम शीर्षक से अगर बात करें तो यह गोपाल सिंह नेपाली की है। रसवंती काव्य संग्रह की कविता कौन सी नहीं है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, कवि की मृत्यु। यह है नील कुसुम में संकलित, नील कुसुम में। हुंकार काव्य संग्रह की कविता कौन सी नहीं है? हुंकार काव्य संग्रह की कविता जनतंत्र का जन्म नहीं है, क्योंकि यह भी नील कुसुम में ही संकलित है। हुंकार काव्य संग्रह की कविता कौन सी है? तो शहीद स्तवन हुंकार काव्य संग्रह की कविता है। बाकी जो कविताएं हैं वो नील कुसुम की ही हैं, चाहे वो हिमालय का संदेश हो, चाहे भूदान हो।
चाहे वो जनतंत्र का जन्म हो। रेणुका काव्य संग्रह की कविता कौन सी है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, हिमालय कविता की पुकार, तांडव कविता की पुकार बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। तो वैसे ये तीनों कविताएं महत्वपूर्ण हैं और ये तीनों रेणुका में संकलित हैं। सामधेनी काव्य संग्रह में कौन सी कविताएं कौन सी संकलित हैं? उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार। सामधेनी में आग की भीख भी है, दिल्ली और मास्को भी है, जयप्रकाश भी है, राही और बांसुरी भी है। अपनी प्रतिक्रिया अब आप लोग व्यक्त करें कि इस टेस्ट सीरीज में, इस प्रश्न में आपके कितने प्रश्न सही हुए और क्या वास्तव में इसमें जो प्रश्न दिए गए थे उसमें से आपने पढ़ रखा था, आपको इतनी चीज़ें पता थी। अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त कीजिएगा। बाकी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और हम लोग फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी दिन पब्लिश वीडियो में। और अगर आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो पुनः एक बार कहेंगे कि यहाँ पर यह नंबर लिखा है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो रोक कर आप लिख लें, जिस पर आप व्हाट्सएप करके सारी जानकारी ले सकते हैं। हम लोग फिर मिलेंगे।